Hello everyone, human health and disease part 15। Human health and disease में जो कैंसर के टॉपिक की सीरीज़ चल रही थी, ये लास्ट टॉपिक है Treatment of Cancer. ठीक है, detection, diagnosis, possible symptoms, types of tumour, ये सब वीडियोस मैं डाल चुकी हूँ। लास्ट वीडियो कैंसर की है, Treatment of Cancer. देखो, कैंसर कहीं का भी हो है तो ये मतलब परेशानी वाली प्रॉब्लम। और ट्यूमर में बेनाइन ट्यूमर है, मैलिग्नेंट ट्यूमर है। बेनाइन ट्यूमर पहले भी बताया था, एक ही जगह का है, पर all benign tumours are not cancerous. इस केस में अगर मैलिग्नेंट ट्यूमर फैलने वाला होता है तो वो ज़्यादा फियर वाला है, ज़्यादा हमें मतलब थोड़ा डर वाला है। तो किसी भी कैंसर का डिटेक्शन वैसे तो अलग-अलग है, पहले भी मैंने बताया है कि बायोस मतलब बायोप्सी है, टिश्यू बायोप्सी है या बायोप्सी एंडोस्कोपी के थ्रू है। मतलब एंडोस्कोपी अंदर से अगर टिश्यू का अगर हमें मतलब उन्हें पीस लेना होता है तो एंडोस्कोपी के थ्रू भी बायोप्सी, बायोप्सी होता है। बोन बायोप्सी है या फिर M R I, computed tomography, C T scan है, मैमोग्राफी है, ब्रेस्ट कैंसर के लिए मोस्टली मैमोग्राफी करते हैं। तो कहने का हमारा मतलब है कि डिटेक्शन हो चुका है, उसके बाद अगर उन्हें ट्रीटमेंट शुरू करना है तो उसके लिए क्या करेंगे। सबसे पहले मतलब थ्री ग्रुप्स की हैं ये कॉमन मेथड जो है, सर्जरी, रेडियोथेरेपी एंड कीमोथेरेपी। मतलब सर्जरी, रेडियोथेरेपी, कीमोथेरेपी। सर्जरी अगर पॉसिबल है कि स्टार्टिंग का केस है और सर्जरी पॉसिबल है, क्योंकि डॉक्टर्स कहते हैं कि अगर थर्ड स्टेज में हो, फोर्थ स्टेज में, मोस्टली फोर्थ स्टेज में, तब वो सर्जरी नहीं होगी। तो अगर स्टार्टिंग की है कि सेकंड स्टेज में पहुंचने वाला है, स्टार्टिंग में पता चल जाता है, तो वो सर्जरी होती है। सर्जरी का, सर्जरी का मतलब रिमूवल। तो generally a tumour is surgically removed wherever is possible. Second case है रेडियोथेरेपी। रेडियोथेरेपी का किस लिए यूज़ करते हैं कि सर्जरी के बाद कि कभी वो टिश्यू के आसपास अभी कोई सेल्स ऐसी तो नहीं है जो कैंसरस सेल्स बच गई हैं, तो उसके लिए रेडियोथेरेपी के through use to kill cancerous cells taking proper care of normal cells surrounding tissue. आसपास का जो सराउंडिंग टिश्यू है वो नॉर्मल सेल्स डैमेज नहीं हो, मतलब नहीं हो पाती या नहीं वो करने नहीं देते डॉक्टर्स को कि नहीं होनी चाहिए, कि केवल कैंसरस सेल्स को ही इससे वो किल करते हैं। पर कई बार ऐसा होता है जो कीमोथेरे-, कीमोथेरेपेटिक ड्रग्स होती हैं, या तो कीमोथेरेपी दी जाती है, मतलब दी इस तरीके से वो देंगे, और या फिर कई बार उस-, ऐसी हो जाती है कि एज काफ़ी बड़ी है तो डॉक्टर्स कहते हैं कीमोथेरेपी देंगे तो उस पेशेंट की डेथ हो सकती है, तो उसके लिए वो मतलब मेडिसिन्स देते हैं कि टैबलेट्स फाइव इयर्स तक लगातार एक भी दिन की नागा किए बिना वो मेडिसिन लेनी होती है। एक मेडिसिन का नाम मुझे भी मालूम है, टेमैक्सोफिन। टेमैक्सोफिन एक मेडि एक ऐसी मेडिसिन है जो कीमोथेरेपेटिक ड्रग में ही आती है। वो लगातार फाइव इयर्स तक, अगर ए ओल्ड एज है तो उस एज में वो लगातार मेडिसिन लेनी पड़ती है, जिससे उसमें मतलब उस मेडिसिन के लेने से साइड इफ़ेक्ट इतना नहीं होता। अगर वो देते हैं ड्रग्स, मतलब कीमोथेरेपेटिक कीमोथेरेपी जो कीमोथेरेपी है वो अगर देते हैं तो उसके साइड इफ़ेक्ट भी होते हैं कि हेयर लॉस हो सकता है, एनीमिया और मोस्टली होता ही है। एक टाइम ऐसा होता है कि बाल बिल्कुल ही ख़त्म हो जाते हैं और एनीमिक कंडीशन पेशेंट को हो जाती है। कई बार ऐसा होता है कि कैंसर अगर वायरल इन्फेक्शन है, मतलब वायरस के थ्रू कैंसर हुआ है, तो उसके लिए अल्फ़ा इंटरफेरॉन ये एक मेडिसिन दी जाती है which activate immune system and help in destroying cancerous cells. Alpha interferon उनको देते हैं जो वायरस के थ्रू कैंसर हुआ है, तो उसके लिए वो क्या काम करता है कि डेस्ट्रॉइंग कैंसरस सेल्स और इम्यून सिस्टम को, पेशेंट के इम्यून सिस्टम को एक्टिवेट करना। कॉमन जो ड्रग हैं, एक कॉमन मतलब इसकी जो ड्रग यूज़ होती हैं, वैसे तो डॉक्टर ही देते हैं, मतलब नहीं हम लोगों को नहीं पता होता, पर एक कॉमन वीड है कैथेरेंथस रोजियस। कैथेरेंथस रोजियस, उससे दो ड्रग्स निकाली गई हैं, vincristine and vinblastine. Vincristine and vinblastine use to treatment of leukaemia. जो ब्लड कैंसर का मतलब ट्रीटमेंट होता है उसके लिए ये यूज़ करते हैं विंक्रिस्टिन एंड विनब्लास्टिन। किस वीड से निकाली गई हैं? कैथेरेंथस रोजियस। ठीक है, तो ये ट्रीटमेंट के लिए हैं। अगर आता है तो तुम्हारे में मतलब बोर्ड के लिए तो ये छोटा ही होगा, बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं आएगा, टू मार्क क्वेश्चन ही आएगा। तो बस ये पॉइंट लिख के और इनका मीनिंग क्या है वो लिख सकते हैं। ठीक है बेटा, ओके, थैंक यू।